SSB के 20 जवान corona positive मिले, छिहत्तर की हुई जांच। स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह सतर्क, ऑक्सीजन की नहीं होगी कमी। कोविड केयर सेंटर में 24 घंटे चिकित्सकों की की गई है प्रतिनियुक्ति। मधुबनी जिले के राजनगर में बुधवार को 20 कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान हुई। SSB कैंप में छिहत्तर लोगों रैपिड एंटीजन किट से की गई जांच में corona positive पाए गए हैं। कोरोना संक्रमित मरीज राजनगर स्थित SSB बटालियन का जवान है। इसकी जानकारी राजनगर पीएचसी के लैब टेक्नीशियन इस्मातुल्ला उर्फ गुलाब ने दी है। उन्होंने बताया कि सर्दी खांसी की शिकायत होने पर वे बुधवार को SSB केंद्र पर रैपिड एंटीजन किट से जांच होने पर 20 जवानों को कोरोना संक्रमित पाया गया। विदित हो कि मंगलवार को भी दो कोरोना संक्रमित पाए गए थे, वहीं बुधवार को सुबह में भी एक SSB जवान कोरोना संक्रमित पाया गया था। इसके बाद उन सभी को, को तत्काल कोविड केयर सेंटर रामटी में एडमिट किया गया है। स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह सतर्क। कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गया है। कोविड केयर सेंटर में संभावित संक्रमित मरीजों के लिए बेहतर चिकित्सा सुविधा प्रदान करने के लिए तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। इसे लेकर कोरोना वार्ड को दुरुस्त कर लिया गया है। वार्ड में मरीजों के लिए बेड की व्यवस्था की गई है। वहीं गंभीर मरीजों के लिए आईसीयू तैयार किया गया है। इसमें मरीजों को बेहतर चिकित्सा सुविधा प्रदान की जाएगी। 24 घंटे चिकित्सकों की प्रतिनियुक्ति। Civil surgeon doctor Sunil Kumar Jha के निर्देश से कोरोना मरीजों के आगमन से पूर्व आइसोलेशन वार्ड में 24 घंटे चिकित्सक व कर्मियों की प्रतिनियुक्ति कर ली गई है, ताकि किसी भी समय कोरोना मरीजों के आने की स्थिति में तुरंत चिकित्सकीय सुविधा उपलब्ध कराई जा सके। इसे लेकर डॉक्टर व कर्मियों को विशेष रूप से निर्देश दिए गए हैं। ऑक्सीजन की नहीं होगी कमी। Civil surgeon doctor Sunil Kumar Jha ने बताया, संक्रमित मरीजों के बेहतर चिकित्सा के लिए अस्पताल प्रशासन की ओर से बेहतर प्रयास किया गया है। विभाग की ओर से ऑक्सीजन प्लांट पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सिलेंडर एवं कंसंट्रेटर उपलब्ध कराए गए हैं। अब मरीजों को ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ने पर परेशानी नहीं होगी। इससे गंभीर संक्रमित मरीजों के मृत्यु दर में भी कमी आने की पूरी संभावना है। मधुबनी से मोहम्मद करीमुल्लाह की रिपोर्ट।
Audio Jungle. Audio Jungle.